अब संबित पात्रा जो की बीजेपी के स्पोक्स पर्सन हैं यानी कि बिलकुल सरकार से और रूलिंग पार्टी से जुड़े हुए हैं ये कोई कहीं नहीं सकता कि बे सरकार से सोतंत्र हैं वो तो हर चीज सरकार की डिफेंड करते हैं कितनी भी गैर कानूनी हो कितनी भी बेमानी की हो हर चीज को डिफेंड करने के लिए स्पोक्समन का काम यही मान लिया गया है कि बहुत वो सरकार की बस चमचा गिरी करे सरकार को बस डिफेंड करे और यही काम संबित पाता रोज टीवी पर करते हैं और फिर भी उनको स्वतंत्र इंडिपेंडनेंट डिरेक्टर की तरह न्यूक्ट कर दिया गया जबकि उनका गैस और ओयल के फील्ड से कोई लेना देना नहीं है दूर दूर का कोई रिष्टा नहीं है उनको ये मान लेना कि वह स्पेशिलिस्ट है इसके ये तो बिल्कुल मतला बख्वास बात होगी दूर आप इस आधार पर न्यूक्त कर दे एक हैं कि वह ओयल और नैच्रल गैस के स्पेशिलिस्ट हैं सरकार से बिल्कुल स्वतंत्र हैं और हमारी जानकारी के हिसाब से वो जो प्रक्रिया प्रिस्क्राइब करी गई है इंडिपेंडन्ट डिरेक्टर्स की न्यूक्ति करने की वो भी नहीं करी गई और समदित पात्रा अकेले नहीं है, इससे पहले भी शाजिया इल्मी, उनको इंजिनियर्स इंडिया का इंडिपेंडन डिरेक्टर अपॉइंट कर दिया, अब उनको इंजिनिरिंग से क्या लेना देना है, कुछ भी उनको इंजिनिरिंग के बारे में नहीं आता, वो भी सरकार की, एक और थी कोई गुजरात की कॉस्मेटॉलिजिस्ट, उनको एक और पब्लिक सेक्टर अंडर्टेकिंग का इंडिपेंडेंट डिरेक्टर अपॉइंट कर दिया, इस तरह से दस से जादा सरकारी लोगों को, जो की भाजपा के स्पोक्स पर्संस हैं, या किसी और के इपैसिटी में भाजपा के लिए काम करते हैं, उनको अपॉइंट कर दिया जाता है, जैसे कि ये अपनी जागीर है, सरकार जिसको चाहे दे दे, क्योंकि इसमें खुब पैसा भी दिया जाता है, एक एक इंडिपेंडेंट डिरेक्टर को सिटिंग फीज, कुछ-कुछ बात भी दी जाए, उनको डिरेक्टर बना कर कि जिसको चाहे नौकरी दे सकें, वो दिया जाए, सरकार सोचती है कि ये पबलिक सेक्टर अंडिटेकिंग जो कि इस देश के जनता के खुन पसीने से बनाई गई हैं, उनके पैसे से बनाई गई हैं, पर ये मोधी सरकार ये सो अधियूस कर लें, और ये ही सब चल रहा है, जिसके चलते हुए, अभी संबित पात्रा को NGC का डिरेक्टर अपॉइंट कर दिया गया है, जिसको हम लोगों ने कोर्ट में चुनाती दी है, सर्थ, सुप्रीम कोर्ट में ने, हाई कोर्ट में चुनाती दी है, सॉरी, जी त आज ये देश एक बहुत ही संगीन मोड पर खड़ा है, एक ऐसी सरकार हमारे सामने है, जो की इस आधार पर आई, कि हम भरष्टा चार खतम कर देंगे, हम काला धन खतम कर देंगे, हम रामराज ले आएंगे, हम अच्छे दिन ले आएंगे, और आज हम देख रहे हैं, कि भ भष्टा चार खतम करने के बजाए, भष्टा चार के खिलाफ कानून और जितनी संस्था बनी थी, उनी को खतम कर दिया, आज हम देख रहे हैं, कि पारदर्शता सारी खतम कर दी, आज हम देख रहे हैं, कि अच्छे दिन के बजाए ऐसी सिचुएशन ले आएंगे, कि जहा कई लाख लोग इस सरकार के आने के बाद कम से कम पचास लाख नए युवक बेरोजगार हो गए जो रोजगार के उसमें आते हैं वो बेरोजगार हो गए कितने छोटे बड़े उद्योग खतम कर दिये गए इस तरह से डी मॉनेटाइजेशन नोट बंदी लागू करके और जी एस्टी लागू करके जिस पर अब मुदी सरकार ये कह रही है कि जी हमने नहीं किया था वो तो कॉंग्रेस वालों ने किया था आपने मिडनाइट में रात में बारा बज़े पारलिमंट को खोल के खुब बैंड बाजे के साथ बोला कि हम तो नया फ्रीडम एट मिडनाइट ला रहे हैं जैसे कि कोई नई आजादी मिल गई हो देश को कि जी अस्तिल आ रहे हैं और जब आप देख रहे हैं कि भई आपने बिलकुल ऐसा बेकूफी का कदम उठा दिया जिसकी वज़े से पूरा सारा उद्योग ध्वस्त हो गया इस देश का खास खास करके छोटा उद्योग तो आप कह रहे हैं कि नई जी ये तो कांग्रेस ने किया था तो मतलब कैसी सरकार है कितने ऐसे लोग हैं कि जो एकदम जूटे वादे करके जूटा ढोंग रचा के भष्टा चार को बढ़ावा दे रहे हैं और इसलिए ये बहुत और सिर्फ यही नहीं मतलब तरे तरे की गुंडागर्दी चल रही है रोमियो स्कॉड के नाम पर गुंडागर्दी चल रही है बिलकुल इस देश के सारे इंस्टिटूशन्स को द्वस्त किया जा रहा है इलेक्शन कमिशन को द्वस्त किया जा रहा है उसको उसकी स्वतंतरता खतम करी जा रही है कंट्रोलर और ज जेनरल की भी स्वतंतरता खतम करने की पूरी कोशिश करी जा रही है, सी बी आई की तो खेर करी जा रही है, उसके अलावा नियाए पालिका की भी स्वतंतरता खतम करने की कोशिश करी जा रही है, ऐसी सरकार तो एमर्जनसी में भी नहीं थी, जैसी सरकार ये निकल कर आई है, जितना बड़ा खत्रा आज लोग तंत्र के लिए पैदा कर दिया है देश में उतना बड़ा खत्रा तो एमर्जेंसी में भी नहीं था